Hello and welcome back to my YouTube channel, Anika Nazir. Hope you all are doing well and great. तो आज मैं फिर से अपने साथ एक मेहमान को लेकर आई हूँ आपके सामने. हमारे साथ एक और मेहमान जुड़े हैं, Banty जी. उनकी चैनल आपने देखी होगी, उनका content आपने देखा होगा और बहुत ही सराहब भी होगा. आज बंटी जी हमारे साथ जुड़े है हमारे चैनल पर, बहुत-बहुत शुक्रेयां बंटी जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, thank you for joining us, thank you, आपको भी, और मैं तो आप से जम्मो कश्मीर ने मिलना जाता था, लेकिन उससे पहले बहुत सारी बातें इन से करनी हैं तो सबसे पहले बंटी जी आप अपने चैनल के बारे में बताई है और थोड़ा सा और अपने बारे में हमें बताई है ताकि ओडियंस को content क्याला और जो असल में उस content को run करते हैं वो कौन है उनको ये भी पता चल जाए जी मेरा चैनल है इंडियन मीडिया लेटेस्ट के नाम से उसमें गरीब पांच लाग से ज्यादा सस्क्राइबर है मतलब मेरी फैमिली के मेंबर है मतलब सस्क्राइबर वाला तो मैं कभी यूजी नहीं करता हूँ उसको तो बस शुरुआत ऐसे हुई थी आज से तेड़ दो साल पहले जब यह पाकिस्तान के क्या होते हैं अब इंडियन यूटूबर पाकिस्तान के कॉंटेंट को सिर्फ कोपी करके अफ्लोड कर दिया कर देते उसमें आपको पता हैं कश्मीर को लेका हैं कामीर आफ्लोड को लेकर हिंडू को अबस में लाड़ा स्यर देती हैं तो मुझे लगा कि क्यों ना मुझे इनको करेक्ट करके अपलोड करना चाहिए तो शुरू शुरू मैं करता था, कुछ मजाग भी बनाता था, तो शुरू शुरू में लोगों को अच्छा नहीं लगा क्योंकि उस टेम पर आपको पता हो तो लोग सिरफ न्यूज देखना फ देखा करते थे मतलब पूरी दुनिया में उसके चैनल के हिसाब से भी मुझे लगा इसको काउंटर करना चाहिए और वो लोगों को इतना प्रसंद आया तो जब मेरे ख्याल से समंधे HERE देखते हैं जो हिंडी नमस्ते खास्तोर से andare in diosht seco ड कि आज हम आपसे इसी सोचल मीडिया के बारे में बात करेंगे प्लाटफॉर्म्म केドर में बात करें जिन से हम अपना opinion सामने रखते हैं, या कोई बात सामने रखते हैं. बढ़ी आपको पता ही होगा, आप भी इंडिया पाकिसान content पे काम करते हैं, तो भात सारे पाकिसानी चैनल्स भी होंगे जो चीसे सामने रखते हैं, तो आपके हिसाब से कितना जरूरी है ओपीनियन रखना क्योंकि आप देखे देखे जैसे आपने कि आपने अपने चैनल स्टार्ट किया और आपने यह तैग कि हमें जो है इस जो यह नकली न्यूज है इसका जो प्रोपागेंडा है वो उसका जो बांडा है वो मैं फोड जब यह नकली न्यूज आपके सामें आती है बार बार और काउंटर करने वाला कोई नहीं है तो फिर यह न्यूज आपके जहन में जो है आपके जहन पर असर डालती है और आपके जहन को आउगजा करती है तो कितना जरूरी है यह इन प्लाटफॉंस पे रहना और अपने opinions को counter opinions के तोर पर सामने रखना जी बिल्कुल बिल्कुल आप जो बिल्कुल जो बात करी है बिल्कुल एकदम perfect ही है और जो पाकिस्तानी के लोग जो खास हो से जो भारत के खिलाब और कश्मीर को लेकर इतना propaganda चलाता है वो एक जूट को किसने किसने कही है महाना आदमी ने बा फीप यहां तक कि पाकिस्तान की अवाम भी यही बोलती कि कश्मीर के अंदर कर्फू लगा हुआ है उन को internet नहीं है उन पर जुल्म करते हैं उनकी मावें वेटीओं को इंदिनार में उठा के ले जाती है और आज भी यही नेरेटिव पाकिस्तान की अवाम में अगर आप आपको पता चलेगा कि उनके दिमाग में जो आपने का नरेटिम बील्ड करका दिया जाता है, तो उनको आज भी लगता है कि हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों को लुत अरश में मना गया है, उनको मज्जिदों को नहीं जाने दिया मतलब कि क्या बोलते हैं उसको ये जजबा जिहाद और वो मतलब मुसलत करने के लिए पूरी पाकिस्तानी आवाम तैयार है तो वो नेरेटिव बिल्ड कर दिया अब वो जितना पाकिस्तान की आवाम को कर सकते दे कर दिया अब उनका इंफुलेंस करना है इंडिया के अंदर और जैसे जैसे समय के साथ में शोशल मीडिया बढ़ता गया और ब्रोड्कास्टिंग बढ़ती गई टीवी मतलब आज हम बेटके कहीं भी किसी से बात कर सकते हैं कुछ भी नियू जान सकते हैं जैसे आप भी देख आभी कश्मीर में हूं मैं यहांजेपूर में हूं तो पूरी दुनिया को पता चल चुगा है कि पाकिस्तान जुट बोलता कश्मीर को लेकर और पाकिस्तान को कोई तवज्जव भी नहीं देता हर बार कहीं भी जाते हैं हमेशा एक लाइन होती चाहे पाकिस्तान को कोई भी पीएमो कुछ भी हो तो नेरेटिव बिल्डिंग करन हमेशा जチャンネル करने के अंदर और उसको हमें आप जो तक्लिफ होती है अपने डेश के बारे वहैं में जैसे आप आपको इंडिया से प्यार है और आप इंडिया के बारे को गलत बोलेगा तो आपका दिल करेगा उनकी फेक न्यूज को सही करके बताना या फिर उनका माजाग बनाना और और मैं वैसे भी कोई मतलब फेक न्यूज मतलब जो भी अपनी तरफ से बताता हूं वो रिसर्च करके बताता हूं ऑथेंटिक न्यूज बताता हूं लोगों को तो ऐसे लोगों को समझ में आ जाता है कि हाँ वाई यह जो बोल रहे है वो थोड़ा गलत है यह जो कह रहा है कि यह सही है और शामने वाले को फैसला करना होता है कि क्या सही है और क्या गलत है बिल्कुल सही क्योंकि यह चीज मैंने भी काफी हद तक नोटिस की है जब से मैंने यूट्यूब जाइन किया और अलग- कि कश्मीर के ऊपर प्रॉपागेंडा किया जाता है फड़ोस मुल्क के तरफ से अब कश्मीर ही ऐसाना कि लेकिन वो काम कर रहे हैं बहुत सालों से इस जस्ट डाड कि वो यूट्यूब पे नहीं है या किसी और प्लाटफॉर्म पे नहीं है तो उनका काम दिख नहीं रहा है तो इससे एजी हो जाता है ना उन पडोस मुल्क के लोगों के लिए एक न्यूस चलाना और एक प्रॉपागेंडा सेट कर देना कि वहां की लोग तो इस दौर से गुजर रहे हैं वो इस जुल्म हैं उस जुल्म है क्श्मीर तो अपने काम में बिजी है मैं तीन सालम से पना क काम कर रही हूं मैंने रिसेंटली जोइन के तब जाके लोग उने जाना कि कश्मीर में कोई रहती है और वो ये काम कर रही है तो यह पर लिए ज़रूरी था कि मुझे पहले से ही अपना काम दिखाना चाहिए था ताकि मुझे सेटिंग है ना वह बिल्ड ही नहीं होती पहल और सबुना की इन अपनी जाती है और सब्सक्राइब को और रहे कि आपयातों बहुत छोटी लेकिन जासे जोह हिंत्य मेरी कि कश्मीर के इंदर वह आधम सुनेगा जो जम्मू कश्मीर में कभ ना तो कभी गया और जम्मू कश्मीर के बारे में मतलब आज से चार-पांट साल पहले 370 होने से पहले आए दिन फत्रवाजी की घटना की खबर आती थी कभी आर्मी पर टेक हो गया कभी कुछ मुझाहिद्दीन मारे गए इस टाइप की खबर आती ना तो आदमी वहां जाने से डरता भी है कास्तों से टूरिस्ट और कश्मीर आपको पता जन्नत है जो एक बार कश्मीर देखा है वो तो डिनाई करी नहीं सकता है कि कश्मीर जन्नत नहीं है तो वह एक डर का माहूल था तो वह टूरिस्ट जाने से पहले सोचता था घबराता था लेकिन जैसे बेरा जैसा था में 2021 पर आया तो मुझे बदा मेरी इंडियनार्मी वहां पर है कुछ भी नहीं होने वाला और टूरिस्टों को वैसे भी कुछ टार्गेट नहीं करते तूरिस्टों के साथ में कभी एसा कुछ बड़ा हमला हाथसा नहीं हुआ है कश्मीर के अंदर तो लोगों में डर होता है यह बात सही है क्योंकि सब अपनी फैमली भी भी बच्चों के साथ जाते हैं सिर्फ वो एंजोय करने के लिए जा रहे और कल लो खुदाने खास्ता कुछ गलत हाथसा हो जाए तो जाविडार जाता है कि नहीं अब कुछ नहीं है यह बंदी कश्मीर में बैठ के बारे में बात कर सकती है कश्मीर दिखा सकती है जो मतलब दूसरी यूटूबर है वो तो जगे जगे घुम घुम के भी वीडियो बनाते हैं कश्मीर के तो खुद अपनी आखों से देखते हैं टूरिश्टों से बात कराते हैं तो एक दर होता ना वो खदम हो जाता है और सबसे में बातों मैं तो यह बोलना चाहूँगा कि आप डरो मत आप बिंदास कश्मीर जाइए आपके वेलकम के लिए कश्मीरी तयार कड़े है और इतना प्यार मोहबत से बाते करते हैं मैं आपको सीरियसली बता हूँ कि फिश लास्टाम गया था ना तो मेरे को किसी ने बना गया था कि तो कश्मीरी से उलिजने की जरू बिल्कुल अपने और बोला तेरे साथ कल को कुछ भी बात होती ना तो पुलिस स्टेशन भी जा नहीं जरूद नहीं सीधर आर्मी के बात जाना वो तेरी हाल करेगी तो मैं सिरब एक दिन के लिए रूगा था तो इसा देखो होता ने जो पहले कश्मीर जाके आया था उसन मैं आपको यह कहणा हूं तो जब मैं लाश्टाइम आया था स्रह मैं एक दिन के लिया था लट्दाग जाना था मुझे बाइट से आया था मैं वहां ही मुझे मेरा जो यूटूब देखती थी एक कश्मीरी लड़की थी वो भी मुझे एक दरगा में मिली थी और फोटो श हम गूमने जाए एदर जाए उँद तो मेरा टाइम आभ तो मैं जैसे मेरा डर था जह मैं आको क्शमीर आया वह पूरी तरीक से डर को कटब हुगा मैं ज्याद करने से बात नहören कि मैं करना यूट है तक शिकारन वह बूट हँं चलागा तो मैं मैं बड़लबْबत्री की मैंने देखे इस बार में तो हहरान हो गया जगे जगे पर प्योर वेज रेश्ट हो रहे ना आपको अगर वेज भी खाते हो कोई दिक्कत निया बिंदास आ जाईए तो नेरेटिव बिल्ड था और वो मेरा इस बार खतम हो गया मेरे दिमाग में भी थी कुछ बाते लेकिन व कि बार में पर आपके नजर होगी तो आपको ऐसा है कि जब से बहुत सारे कश्मीरी जो है वह यह विल्कुल सामने आखे अपने आपको प्रिजन करते हैं, अलग अलग जगों पर जाते हैं और यही नहीं अभी नहीं मतब़ग कश्मीरी यूट्यूबर्स जो अलग अलग बनाते हैं, वो भी उनके शायद बाकी रेस्ट आफ दे इंडिया में उनके बारे में बहुत कम लोगों को पता होगा, लेकिन जो अब लोग आ रहे हैं सामने और बात कर रहे हैं अलग-अलग चीजों पे, अलग-अलग मुद्दों पे, या कश्मीर के बारे में, यहां के कुछ फरक दिखाई देता है कि उस जो प्रोपागेंडर सेटिंग उसमें थोड़ा सा वो कतार कम हो रही है, और और वो नरेटिव जो है, और वो जो कांटेंट है, वो अलब तरीके से आप सामने आ रहा है, भिलकुल आ रहा ना, देखिया, आप तो कश्मीरी है, आपको त किया था पाकिस्कान ने, और जो एक इमेज बन गई थी, जम्मू कश्मीर की पूरी दुनिया की सामने, हिंदूस्तानियों के सामने, तो वो जो नरेटिव बना हुआ था, वो जैसे आप जैसे लोग से सामने आए, इसका यही तो फायदा हुआ कि जिनको डर था, जिजक थ हो गई, बोला नहीं कश्मीर ठीक है, चलो, कुछ नहीं होगा, तो इसलिए तो टूरीजम बढ़ रहा है, और टूरीजम बढ़ने से, मैंने इस बार रहना है, मैं रमजान में गया था, तो मैंने लगबक किसी को भी परशान नहीं देखा, मतलब मैं मार्केट में भी गया ह जैसे शेविंग क्रीम बालों से, वहाँ भी बैठके बात, यह और कश्मीरी लोग, उनसे बाते करी, और मतलब सबने वेलकमिंग, मतलब किसी नहीं कुछ नहीं किया, मतलब इसा कुछ नहीं बोला, ना टेड़ी निगास से देखा, और अराम से खुशों के बात कर रहे है, अपने कश्मीर के बारे में ब方क बत कर रहे, मुझे बोले हैं की, वहीं एक नहीं तुम्हें कहा की, कहीं जाना हो या ना जाना हो, मत जाना कश्मीर में, लेकिन गुलमर्क जरूर देख खाना, клиम कश्मीर का दील है, और मैं जिस दिन गया था उस दिन रर वो बारीश हो ती वहां पूस्ते पूस्ते नो वह बारिश बरफ में बदल गई तो स्लो मेरे उपर फर्स्ट टाइम गिरी थी थी थोड़ी सी देर के लिए तो रिगोड़ी तो बिल्कुल बिल्कुल मैं गया था लेकिन बारिश हो रही थी तो उपर जैसे जैसे हम गुलमर्क पहुंचे रहा तो बहूत ही ज्यादा खूप्सूरत था लेकिन बारिश की बज़े थोड़ा की चड़कादा हो गया था वह बनी कहां से आ गई थी तो उसकी बज़े से थोड़ा सा मिस्मेनेजमेंट हो गया था ट्रेफिक वेश्ट लग गया था लेकिन कोई बात नहीं चलता है क्योंकि पहाड़ों के उपर से जाना पड़ता है लेकिन मैं यह बोलना जाओगा कि आदमी के जो कश्मीरी थे बहुत वेलकमिंग लगे बहुत शुट लगे और कोई दिक्कत नहीं थे उनको अगर जैसे रमजानों में आपको बता है अगर कोई रोजे से उसके सामने कुछ खाए तो तो मैंना कि वहाड़ी यह होती है और यह लोगों को नहीं पता होती है और इन स्टॉरिस को सामने आने के बहुत जरूरत होती है अच्छा आप यहां पर बहुत सबसे बात है आप बहुत सरे टेंपल भी है यहां पे कोई ऐसा आपका जो टेंपल मैं जम्मू कश्मीर के सार देखके आया है मैं और मैंने एक खीर बावानी जिनके बारे में बहुत सुना था मातारानी रंग बदलती है तो मैं खीर बावानी गया था और जो आज पास के छोटे-छोटे मंदिर नहीं है वो सब देखके हूं मैं और उन सब के वीडियो ब्लोग भी मनाये मैंने अब ए करके लाई हुँआ हैं यहां से रिलिज्द करके पूरी दुनिया को देखके हूं मैं में करके आद करने में यहां देर करके मेरे लोग दो आप यहाँ वहाँ के वारे में नहीं बताते हैं, हमने कितनी आप बाबार आपको बताया, कि आप नहीं बता देए, मैं जब गई थी, तब मैं यूट्यूबर नहीं थी, और वो वीडियो मेरे पास है नहीं, और आप जब मैं जाऊंगी तो मैं ज़रूर बढ़ाँ, लिकिन अभी प्लान में नहीं है, क्योंकि मैं बागी काम के साथ भी बिजी हूँ, लेकिन आप गले करके, अप्लोड नहीं कर रहे हैं, तो मैं सारे अप्लोड करूँगा, अगर आपके वीवर भी देख रहे हैं, तो मेरा ब्लोगिंग चैनल, HK420 ब्लोग से नाम से यह है, उसे प हमें, तो ख़ी पाई करें में आपके साथ तो खाना लाएनां यहां के रही तो पे आप दो खेूआ फूर मैं मैं लेकिन के साथ कित्फन कश्मीर मुस्लिम लोग परसाद बाटे हैं मतलब परसादों के दुपाने उनकी है चुनरी वो दे रहे हैं और बड़े कुश्चों के दे रहे हैं अलगे सार लास टाइम दो तीन बार गई हूं हमारी एक मैम है उनके साथ वो जब भी हाती तो वो मुझे बताती हैं तो हम साथ में चल लेकिन वो स्टोरी ज्यादा बहार नहीं आती जरूरत है ताकि लोगों को एक प्रस्पेक्टिव ले विदिन दे कंट्री नॉट साथ कंट्री वो अगर कहीं पे वो गैप रह गई है उस अंडर्स्टैंडिंग में वो फिलोना बहुत जरूरी है जी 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 और मैं आप अगर कोई सोचे कि वह नहीं मिलेगा तो वहां भी मिलेगा तीन या चार रेश्टोरेंट है पंडितों के यह कश्मीरी और वहां पर रहते हैं पंडित का जो अलग से क्यूजीन है जैसे दम आलू वाले जो भी मतुमाद रहते हैं किसी नहीं का बिल्कुल वैज और वैज जी जी मैंने उसका भी फूलो की बनाया है मैंने बनाया है वहां नद्रू उसको खेक्ष्मीरी में वहां नदू का साग बिलकुल नद्रू की सब्सी सब कुछ everything जो भी वैज है उससा पिला पनीर भी बना काने का मेरा मन नी था लेकिन कश्मीरी पुलाव भी बनाने के लिए रेडी था वोला सर आप हमारे गेस्टों इतना खुश हो गया कश्मीरी मतलब पंडित थे वह दिल से खिलार थे यह से लग रहा था जैसे कोई अपने फैंबली मेंबर नहीं होता कि काफी दिल बाद में ज लेकिन जो डर था अब जैसे लोगों को आप जैसे लोगों के आले से जो नेरेटिव बनाया हुआ था लोगों का और कुछ लोग क्या थे कि कश्मीर पाकिस्तान प्रो पाकिस्तान कश्मीर में भी थे जो कश्मीर पाकिस्तान की जुवानी बहुत है जिसकी वज़े से जो वो दिखाना भी चाहता था ना कि जैसे आपने बोला कि वो ऐसे मुझे लगा कि किसी ने टेरी निगास नहीं देखा, वो तो पहले भी था, कि उनके अंदर वो प्यार मुभबत की भावना तो पहले से ही थी, लेकिन जो वो कुछ अनासर ऐसे थे, कुछ elements थे, जो नहीं चाह अनी है, लेकिन अब वो चुपटा आप साइड में बेढ़ रहे हैं, वो भी आप कश्मिरी की तरह जिंदगी जी रहे हैं, कर रहे हैं, उनको पता है क्या वाइश नहीं है, जो था असल में वो अब रिवाइव हो रहा है, और वो कभी तर प्र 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 ने चे रह जाता, एक आखरी सवाल में आप से पोचना चाहूंगी, कि इतना सब हो रहा है, रिवाइवल हो रहा है, और कश्मीरी खुश है, पूरा देश खुश है, लोग यहां से अलग अलग स्टेट्स में जाते हैं, रहते हैं, वहां के लोग यहां रहते हैं, कोई ऐसा मदबेद नहीं है आपस में, तो फिर यह जो हमारी पडोसी हैं, यह क्या obsession है इनका, कि इनको बार पर obligations आते हैं, कभी G20 को लेकर, कभी बाकी चीज़ों को लेकर, इसको आप कैसे explain करते हैं? देखें, मैं तो इसको ऐसे explain करूँगा, अगर थोड़ा हाइड लाइन में बोलू, तो देखें, पाकिस्तान है ना, पाकिस्तान, पाकिस्तान का जन्मी नफरत की बुनियाद पर हुआ है, जब तक पाकिस्तान पूरी तरह के से डिश्टो नहीं होएगा, तब तक पाकिस् साजी से हमेशा होती रहेगी, और यह पाकिस्तान कभी नहीं लुकने वाला, क्योंकि उसकी बुनियाद ही नफरत है, हिंदुस्तानियों से या हिंदुयों से नफरत कि हम इनके साथ नहीं रह सकते हैं, और वो नफरत ही लेके पाकिस्तान गए थे, और वो नफरत हमको पता कश्मीर की. नैंटी फोर्टी एट में जिन कवालियों को, अफगानी ओडर पर जिन लालाज देके बेह जा था. कितनी मावेन बेटिया मारी गई थी. कितनेओं के साथ में बलतकार इन कवालियों के घर घर को लूट के गए थे कश्मीरियों के उन्होंने ना तो हिंदू पंडित देखा ना मुस्लमान कश्मीरी देखा उनके सामने जो आया उनको काटते चले गए वो और जिसना लूट सकते थे जितना मार सकते थे उन्होंने बिना बेरवाओं के यह सब काम किया कश्मीरी मामेनों के साथ में लेकिन फिर भी कुछ कश्मीरी पाकिस्तान के मन मुताबिक वो अपना जो पक शेदर अधर रखते दे थे बिल्कुल बिल्कुल आप तो काफी हत्ता कंट्रों हो चुका और आप तो एसे कोई ख़बरे भी नहीं आती है तो मैं यह बोल रहा हूं तो जो पाकिस्तान है ना का पाकिस्तान ना तो उसको कश्मीरी से मतलब ह अगर आप देखें आप पाकिस्तानी पब्लिक रिम इस तो मैंने काफी मैं तो बहुत चुनता हूं क्योंकि मेरा तो कश्मीरी लोग चाहिए कि उन पर बहुत जुल्म हो रहा है तो उन कश्मीरीों को हमारे पाकिस्तान में लिया आते है और जमीन इंडिया को दे देते है नहीं नहीं ऐसे कैसे जमीन तो हमारी है हमारी तुमारी कहां से आई भाई जमीन पाकिस्तान में तो 1947 से पहले इंडिया में था अगर एक लोजिकली कोश्चन किया जाए तो कश्मीर उनका कैसे हुआ वो जबरतिती का दावा ठोकते है कश्मीरियों को मारा पीटा और हम कश तो क। मारा तो कष्मीरियों के साथ खड़े हैंं कश्मीरियों कोल एक वीडियो में लेन कि तुम तह दो बहु आज के सी मिदे व हैं में आपको में उनके लुंट पार भाई वाप टे तो वो मेरे साथ एक वरती महान यूटूबर की टूराओ तो उसको बड़ी पसंद आए थी उसने वहां खीर बावनी में खाई थी तो वहां रस्ते में दिख गई जम मतलब शीन नगर में की सब्या वाला रोड पर हाई वह खाड़ा हूआ का कि दो पार अटे कर रहें हैं तो इतना जोर जोर से रज़ा ले अपको नहीं पता हुआ आटे के लिए लगे लो हम हिंदुस्तानी है हमाद दिल हिंदूस्तान के लिए दढकता है वो वीडियो है मेरे तो बड़े उसमें मज़े लिए कश्मीर इने पाकिस्तानी यूगे तो ये ट्रोपेगेंडा जो आप खेरे हो ना कि खतम करेंगे कभी पाकिस्तानी कभी खतम नी करेंगे ये खुद खतम हो जाएंगे अब आप खुद ही देखिए ना खतम हो गे खतम हो गे कि उससे डबल पैसे जम्मू कश्मीर का डॉलोमेंट मोदी जी खर्च कर रहे 14 बिलियंड डॉलर मेजर गौरा वार्या सर का वीडियो एग देखा वह उतमें कहते हैं कि देखना एक दुन हमें कटोरा फेक के मारेंगे मुझे हमकी वात्र वही वह जो वीडियो है कि क्लिप दिमाग में आगे किसी दिन हमें कटोरा फेक के मारेंगे इनके पास में अभी देखो पाकिस्तानी आर्मी चीप चाइना गया क्या लेकिए का टोरा इतो ले ने गया वहां से भीक लेकिया उन्होंने मेरे ख्याल से दो ग्माला को अफनि स्वर्दी ऑलों को जलिए ख्याल लेकिंट युषично अलंशल लेकिन कि आपको अपसुचननी को सवा पना में ली waoured उने का लिख जारें यह जब्सक्तों को पाकिस्तानी कभ सुध रहेंगे हैं कभी नी शुधान को जलिगी हैं अगे अगे से अग मारे की पाकिस्तान तबाह हो जाएगा उस दिन जाके यह शान्त होँगे अब इतना बुरा होने के पाफ़ दूपों पाकिस्तान के अंदर सब लगते हैं वादे लोगों को मिल नीड़ी नीडी प्यास मिल ली रहा दवाया मिल ली दिया और इंडिया के साथ जो वयापार करते थे प पाकिस्तानी तो अब कल भी करेंगे इंडिया को हम फते करेंगे अज भी एक अजवा है हिंद करेंगे अब इस वह बड़ा एक्सपोर्टर बन गया रिपाइंट ऑइल का उसके बाद भी इंको इंडिया को ही फते करना है और सौदी अरब बालों को गाली देते हैं है और आपको बहुत हैं मतलब सौदी अरब को तो कोई कोश्चन करी नहीं सकता और आप नोन-muslim हो या आप पाकिस्तानियों को बोलता हूं कि तुम कनवर्टेड मुस्लीम हो अब जैसे जिन्ना का दादा भी तो हिंदू था जिसने पाकिस्तान बनाया फैमिली तो फैमली था है उनसे वाइफ पार्षी थी तो जैसे जैसे जर्टेड मुस्लीम है उनको कहते हैं यह मुस्लिमान नहीं है यह नहीं है वह नहीं है रहम रहो एख जर तो आपकिस्तानी को कुछ नहीं हो सकता है, ये बिल्कुल जब तक पाकिस्तान जिंदा है, पाकिस्तान में एक भी आदमी जिंदा है न तब तक भी उदर से हट आती तरही तो ये कभी नहीं रुखने वाले हैं, ये आंख मिचोली आ ऐसे चलती है, आपना खात्मा वैसे ही कर करके आगे भी हम आपके साथ बात करने के कोशिश करेंगे और बंटी जी का चैनल है उसको भी जरूर सबस्क्राइब करें और उनका कॉंटेंट जरूर देखें और थांक यू सो मच फॉर जॉइन थैंक यू जी थैंक यू जी थैंक यू जी थैंक यू सबको जैश्री रारू आपके वीवर्स को हरे गशना है थैंक यू